हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए physics का एक टॉपिक लाया हूँ, वो भी बहुत छोटा, जिससे आपको सब कुछ समझ आए इसमें। ये है फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में डिफ्रेंसिएशन करने का, जिसमें इक्वेशन होती है v is equal to U plus A T, मतलब एक्सेलरेशन, ऐसे एक्सेलरेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, final velocity minus initial velocity upon T, ठीक है, मतलब change in velocity upon change in time होता है, ठीक है। तो अब हम इसे इंटीग्रल्स में करेंगे, तो इंटीग्रेशन का इस्तेमाल करके आप इसे डिराइव करोगे। तो आपको डिराइव करने से पहले इंटीग्रेशन का बेसिक आना चाहिए। तो बस बेसिक ये कर लो, integration of D, D T D x जो भी होता है वो हमेशा टी होता है, एक्स होता है, ठीक है। तो चलो पहले करते हैं। इक्वेशन क्या दे रखी है, v is equal to U plus A T होती है। तो एक्सेलरेशन का डिफरेंशियल में कैसे लिखेंगे, ए जो होता है D v upon D T होता है, ठीक है, ये हो गया। तो D v is equal to D T into A हो गया, इक्वेशन वन। अब जो इक्वेशन वन है इसे इंटीग्रेट करेंगे वो भी डेफिनेट इंटीग्रल से। तो लोअर लिमिट जो होगी आपकी v होगी और जो u होगी, और जो फाइनल लिमिट होगी वो v होगी। U मतलब इनिशियल वेलोसिटी एंड v मतलब final velocity is equal to lower limit zero, upper limit t, a constant term D T, ठीक है। डी टी डी वी का क्या होता है, v होता है। लोअर लिमिट अपर लिमिट लगा के रखेंगे, ए को बाहर साइड रख देंगे, ज़ीरो से लेके टी तक करेंगे, फिर आपका आ जाएगा v जो एक बॉक्स में है उसमें अपर लिमिट और लोअर लिमिट है, ए कांस्टेंट टर्म है वो एक्सेलरेशन है, और टी भी, टी की भी दो लिमिट है। तो अगर आप ऐसे लिखोगे तो फिर उसका हो जाएगा v minus u is equal to A into T minus zero. तो कितना हो गया, v, v minus u is equal to A T, ठीक है। तो अब क्या हुआ, v is equal to U plus A T. तो यही ड्राइव करना था। तो लास्ट में जो आंसर आपको चाहिए था माई, तो वही आपका आंसर आ गया। तो फ्रेंड्स ये फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन का पहला इक्वेशन था। अब इसमें दो और इक्वेशन होते हैं जो आप इंटीग्रल से ही सीख सकते हैं, जो ये इलेवेंथ का पार्ट है। तो फ्रेंड्स और ज़्यादा जा वीडियोस को मतलब सब्सक्राइब करें, जिससे आप मेरी न्यू वीडियोस भी देख सकें जो मैं आपको समझाता हूँ। ओके, तो friends bye bye, have a nice day.